उन्नाइसे चैलिस्मा नियुवर्क सहर मा जन्मियका रियल इस्टेट ब्यव साई को संतान डोनाल्ड ट्रम्प अमेरिका को पैतालिशों राष्ट्रपतिको रुपमा इतियास कोरेका शन् धनाडे का संतान का रुपमा परिचित र धनीहर को पंक्ति में गड़ना गरिने ट्रम्प एति वेला बिश्व अर्थ तंत्रको ठूलो हिस्टा बने का शन् जन्डई नौ अर्व डलर को संपतिका मालिक ट्रम्प रियल इस्टेट बेवसाई टेलिविजन बेक्तित्व लेखक र राजनेतिग्य का रुपमा पनी परिचित छन ब्यवसाईक शेत्रमा राम्र पहिस्जान बनाउन शफल ट्रम्प राष्ट्रपति बनेर सिंग विश्व माँ चार बर्षे कारेकाल मा कस्तो रुप दिन शफल होलान सबैको चासो तेसेमा नैशा राजनेतिक शेत्र बहिरावाटा आयका राजनेतिग्य वहेकोले उनको चुनाप अभियान का नारहरू नितिका रुपमा कस्ता बनेर आउशन सहजे भन्न सकिने अवस्ता सहिना निर्वाचन को प्रचार प्रचार का समय मा उनले दिये का बिवादास्पत अभिवेक्ति लाई हिर्दा थुप्रेले बिविन आंकलन गरे काशन तर ट्रम्प कच्चा खेलाडी भने होई नन राजनेती मा रिपब्लिकन पाटी मा रहेरा तीन दसक लाम जिवन यापन गरेरा उनले अमेरिकालाई पुना माथी उठाउन अभिवेक्ति निर्वाचित भाय लगते दिये काशन Every single American will have the opportunity to realize his or her fullest potential. The forgotten men and women of our country will be forgotten no longer. We are going to fix our inner cities and rebuild our highways, bridges, tunnels, airports, schools, hospitals. We're going to rebuild our infrastructure, which will become, by the way, second to none. And we will put millions of our people to work as we rebuild it. 200 अर्थ तंत्र मा इस्तापित अमेरिकालाई माथ दिदेई सब्वेई भंदा ठूलो अर्थ तंत्र बन्ना सफल चीनलाई उचिननू ट्रम्प को पहिलो उदेश्य हुने देखिये कुछा. यद देपी निर्बाचन सुरुभाई संगाई और आलो लायको सियर बजार लाय, उकासन का लागी ट्रम्प ले, आफनो ब्योसाय मा देखायको चमतकार, यहाँ देखाऊन सक्षन या सक्दैनन त्योपनी समयलेने ब अप्रव रासी प्रती जती असायुषन देखिन थे राष्ट्रपती वही सके पची तेही अडान मा रहन र कानुन पास गराउन शकलान या नसकलान एत्ती ठुला निर्णाय लिन उनलाय सम्षत को साथ चाहिन छा नहीं. तेसले अमेरिकी अर्थतंत्रमा परने असर के हुन तेसले ट्रम्प विश्चो ब्यापी करण खुला सिमाना र उधार अर्थ वियोस्ता को विरोद्धामा जान सक्देनन र उनलाय भने जस्तु सजीलो पक के ही छाईन पानी. न्यूज 24 तेलिविजन का लागी, टीवी जार्नलिस्ट प्रदीप्राज दहल, काठ मंडव.